ACN news में आपका स्वागत है। मैं हूँ गणेश अग्रवाल और आप देख रहे हैं दमोह जिले की खबरें।
दमोह में जिले में इस बार गौण खनिज की राशि से स्कूलों की मरम्मत का कार्य होना है, जिसके लिए जनप्रतिनिधियों के द्वारा बैठक में निर्णय लिया गया था और इस गौण खनिज की राशि से करोड़ों रुपए की राशि से स्कूलों की मरम्मत की जाएगी, जिसके चिन्हांकन और उसकी राशि को भुगतान करने से लेकर किस तरह की प्रक्रिया रहेगी, इसको लेकर दमोह के कलेक्टर सुधीर कुमार कोचर ने विस्तार से जानकारी दी। Bureau report, ACN news.
एक मद होती है जिसका नाम होता है जिला खनिज प्रतिष्ठान यानी डिस्ट्रिक्ट माइनिंग फंड। इस फंड के माध्यम से हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के कुछ काम कर सकते हैं। तो इस बार चूँकि भारी वर्षा हुई थी और भारी वर्षा के कारण हमारे स्कूलों की बिल्डिंगों में कई सारी क्षतिग्रस्त हुई हैं। किसी की छत में मरम्मत की ज़रूरत है, किसी की फर्श में मरम्मत की ज़रूरत है, किसी की दीवारों में मरम्मत की ज़रूरत है। तो सभी ज़िले के सम्माननीय जनप्रतिनिधिगण ने एक स्वर में बैठक में निर्णय लिया था कि इस बार हम जो है इस फंड की जो अधिकांश राशि है वो राशि जो है हम स्कूल भवनों की मरम्मत पर खर्च करें ताकि बच्चों को गुणवत्तायुक्त शिक्षा मिलने में मदद मिले। तो इस लिहाज से इस निर्णय को देखते हुए हमने लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए का प्रावधान पूरे ज़िले के अंदर अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों में, विकास खंडों में, तहसीलों में किया है, ताकि इनके स्कूल भवन चाहे वो प्राथमिक हो, माध्यमिक हो, उच्च माध्यमिक हो, भवनों के मरम्मत किया जा सकें। और इस पूरी प्रक्रिया को करने में हमने काफ़ी काफ़ी गहनता से और सूक्ष्मता से काम किया। इस बार पहली रिपोर्ट हमने उपयंत्रियों से मंगाई कि भाई कौन-कौन से स्कूल बिल्डिंग है जिसको कि मरम्मत की ज़रूरत है। उसके बाद हमने अगली रिपोर्ट चार लोगों की समिति से मंगाई कि भाई ये जो उपयंत्री रिपोर्ट दे रहे हैं आप इसको देखिए, वेरीफाई करिए कि क्या ये एक्चुअली मरम्मत के योग्य है। तो इसमें एसडीएम, सीओ जनपद पंचायत, बीईओ और बीआरसी, ये चारों लोगों की एक जॉइंट कमेटी बना करके उनसे मंगाया गया ताकि बिल्कुल वास्तविक नाम छट के आए। इसके अलावा जनप्रतिनिधियों से भी नाम लिए गए। तो कुल मिलाकर के चयन में बहुत पारदर्शिता बरती गई। दूसरी चीज़, हमने आ, उनको अलग किया उन स्कूलों को जिसके लिए राज्य सरकार सहायता दे रही है, जिसके लिए केंद्र सरकार सहायता दे रही है, जिसके लिए सीएसआर से सहायता मिल रही है, ताकि हर स्रोत से सहायता हमको मिल जाए और हमारे सारे स्कूल मरम्मत योग्य जो है उनकी मरम्मत हो सके। फिर इसके बाद पैसे का, एक एक पैसे का सदुपयोग हो और पारदर्शी तरीके से काम हो, इसके लिए भी हमने बहुत माइन्यूट ऑब्जर्वेशन करके और एक व्यवस्था बनाई है, जिसमें मैंने आप आ, बताना चाहूँगा कि इस बार हम पहली बार ऐसा करने जा रहे हैं कि कोई निर्माण कार्य प्रारंभ हो उससे पहले जो लोग, जितनी भी एजेंसियां इसमें काम करेंगी सबकी ट्रेनिंग हो रही है। <coughs> उपयंत्री से लेकर के सरपंच तक, सरपंच से लेकर के पालक शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों तक, जितने लोग इस काम में इन्वॉल्व रहेंगे सबका प्रशिक्षण होगा कि उनको काम कैसे करना है, पारदर्शिता कैसे रखनी है, कैसे गुणवत्ता के साथ काम करना है। जो सामग्री उपयोग की जाएगी उस पूरी सामग्री की गुणवत्ता की चेकिंग कराई जाएगी और उसका ही फिर उपयोग वो लोग कर सकेंगे उस सामग्री का, उसके अलावा कोई सामग्री उपयोग नहीं की जा सकेगी। इसके अलावा हम क्वालिटी मॉनिटर्स नियुक्त करने जा रहे हैं जो कि इन एजेंसियों से बिल्कुल अलग विभागों के लोग होंगे और वो समय-समय पर जा कर के उनके राउंड फिक्स किए गए हैं कि वो जा कर के जो है इसकी क्वालिटी चेक करेंगे। और <coughs> जब भी किस्त जारी की जाएगी तो किस्त जारी केवल और केवल उपयंत्री के कहने पे नहीं की जाएगी। हम पालक शिक्षक संघ के लोग विजिट करेंगे, जा कर के देखेंगे स्कूल की कि वाकई में हमारे बच्चे के बैठने लायक स्कूल बना है कि नहीं बना, वो भी अपना प्रतिवेदन देंगे।
Rupees 200 received on PhonePe.
इसके अलावा बहुत सारे और जो हमारे मॉनिटरिंग ऑफिसर्स हैं वो ऑफिसर्स भी इसमें अपनी रिपोर्ट देंगे और उसके आधार पर हम किस्त जारी करेंगे। कुल मिलाकर के एक बहुत जवाबदेह मॉनिटरिंग सिस्टम हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि एक एक पाई का सदुपयोग हो और बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का वातावरण हमको इसमें मिल सके।